दोस्तों आज की इस वीडियो में हम देखेंगे कि किस तरह घर बनाने के काम में आई नाई टेक्निक्स और मशीनों ने कंस्ट्रेक्शन के काम को एक अलग लेवर पर पहुंचा दिया है पहली नजर में ये यकीन कर पाना थोड़ा मुश्किल होता है कि ये लोग दिवार के अंदर भला थरमल क्यूं लगा रहे हैं अगर इसकी वज़ा जानकर आप भी हरान रह जाएंगे जैसे के आप देख सकते हैं ये मिस्टरी दो दिवारों की बीच में थरमल कोल की शिट लगा रहा है इनके ऐसा करने से जब गर्मियों में बाहर की तरफ इन दिवारों पर धूप पड़ेगी या भी लोग वगयरा चलेगी तो बाहर से तो बेशक दिवारें गरम हो जाएंगी अगर दिवारों के बीच में थरमल कोल लगा होने की वज़ा से गर्मी की वो तपिश थरमा कोल को पार नहीं कर पाएगी और घर के अंदर नहीं आ पाएगी और घर के अंदर का टेमप्रेचर नार्मल बना रहेगा और आपको गर्मी महसूस नहीं होगी बिल्कुल इसी तरह से सर्दियों में भी ये थर्मा कोल तिवारों के अंदर ठंड को घुसने से रोकेगा और घर के अंदर टेमप्रेचर को नालमर बनाई रखने में मदद करेगा नमबर टू, हैंडमेड ग्रूफ टाइल्स घर की छतों पर लगने वाली टाइल्स को हाथ से बनाने का ये अनोखा तरीका इस मजदूर की जबरदस्त मेहनत का एक नमूना है नमबर थ्री, कर्ब रोलर सरकारे कामों में इस तरह की मशीन का इस्तमाल किया जाता है सरकों के किनारे पानी की नाकासी के लिए जो नाली बनाई जाती है अगर इसे हाथों के जरिया बनाया जाए तो काफी ज़्यादा वक्त लग सकता है मगर ये मशीन वही काम काफी तेजी से कर जाती है और फिनिशिंग भी काफी अच्छी आती है जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं नमबर फोर मैक्स रिपर घर का काम होने के बाद बाहरी आती है इसमें वाइरिंग के लिए सुराख बनाने की जहां पर आज की दोर में इस मशीन ने इस काम को काफी असान कर दिया है जहां पहले घंटे लग जाते थे हथोड़ी और छेनी के जरिये इस काम को करने में वहीं आज ये काम मैस कुछ मिंटों में ये मशीन कर जाती है नमबर फाइफ प्रिक हैंडल फाइफ से एक से ज़्यादा इंटों को उठाना काफी मुश्किल और तकलिफ भरा होता है मगर ये छोटा सा दिखने वाला टूल इस काम को काफी असान बना देता है नमबर सिक्स सीमेंट मॉल डिजाइन घर बनाते वक्त घर में कुछ ऐसी जगे होती हैं जहां लोग बिल्कुल हटकर काम करवाते हैं जैसा कि ये सीमेटेट धांचा दरसल यहां पर ये कारिगा इस छोटे से बगीचे के लिए इस कस्टम सीमेटेट गरिल को इन पलास्टिक से बने सांचों के जरीए शेप दे रहे हैं जो के वाके में दिखने में काफी खूबसूरत लगते हैं और इन कारिगरेओं की कमाल की कारिगरी की भी मिसाल देते हैं बाद भी काफी जगों पर सडकों और फुटपात पर बिचने वाली टाइल्स को एक एक करके हाथों से ही बिचाया जाता है जहां काफी ज़्यादा टाइम लग जाता है वागर ये पेव लेइंग मशीन इस काम को महस कुछ मिंटों में ही कर जाती है तरसल ये मशीन टाइल्स के एक पूरे बैच को एक साथ उठाती है और फिर उसे परफेक्टली रोड पर बिचा देती है जिसकी वज़से घंटों का काम मिंटों में हो जाता है नमबर एट टाइल्स कटर टाइल्स के जरिये फुटपाथ बनाने में सबसे मश्किल काम होता है किनारों पर बचने वाली जगों को भरना क्योंकि टाइल्स एक ही साइस की होती है और इन्हें उस बची हुई जगा के हिसाब से काटना मुश्किल होता है तो ऐसे में काम आती है ये मश्किन जो टाइल्स को बिल्कुल परफेक्ट शेव में काट देती है और इन खाली कोनों को बिल्कुल सफाई से भर देती है नमबर नाइन रेबर कटर डी बी सी सरीए को एक परफेक्ट एंगल में मोड़ना हाथ से पहत मुश्किल होता है मगर ये मश्किन वही काम बड़े ही असानी से और बिल्कुल परफेक्ट लिक करती है यही नहीं इस मश्किन के जरिया आप सरीए को बहुत असानी से काट भी सकते है नमबर टेन रोबोटिक वाल्मेकर यह रबोट टेकनोलजी के इस जमाने में घर बनाने में इस्तमाल होता है यह रिबोट दिवार बनाने जैसे काम को बड़ी ही सफाई से कर जाता है जहां ये रिबोर्ट सीमट को भी बिल्कुल सही मिक्दार में हर इंट के उपर लगाता है नमबर 11 टेप वाल डिजाइन यहां पर दिवार पर डिजाइन बनाने के लिए एक खास तरह की टेप का इस्तमाल किया जा रहा है जो के वाके में दिवार पर डिजाइन बनाना काफी असान बना देता है नमबर 12 प्लास्टरिंग मशीन जहां पहले मिस्तिरी तसले में सीमट का मिक्सचर बना कर इसी दिवार पर प्लास्टर किया करते थे तो वहीं मोडरन जमाने में ये प्लास्टर मशीन बड़ी ही तेजी के साथ दिवारों पर प्लास्टर कर जाती है और काफी टाइम भी बचाती है और दूसरा फाइदा ये है कि इस मशीन के इस्तमाल से प्लास्टर बिल्कुल भी जाया नहीं होता नमबर 13 प्लास्टर लेंग मशीन भर की दिवार बनाने के लिए ये मशीन आज के जमाने में काफी इस्तमाल की जा रही है दरसल इस मशीन का सबसे बड़ा फाइदा ये है कि इसमें फिनिशिंग काफी अच्छी आती है और सिमट बरबाद भी नहीं होती नमबर 14 प्लास्टर लेंग मशीन 2 एक पिछली मशीन की तरह ही इस मशीन में भी काम वैसे ही होता है मगर इस मशीन में प्लास्टर की लकीरें बनती हैं जिसकी वैसे दो इंटों के बीच में पकड़ काफी मजबूत रहती है नमबर 15 प्रोब्स्ट लेवल फिक्सर फूट पाथ पर टाइल्स बिचाने से पहले उसको रेट डाल कर बराबर किया जाता है और लेवल करने का काम अगर हाथ से किया जाये तो काफी ज़्यदा टाइम ले सकता है मगर ये आम सी दिखने वाली मशीन इस काम को बड़ी ही असानी से कर जाती है इस मशीन की एक और खास्यत है कि आप इस मशीन को जगा की चोड़ाई के हिसाथ से कम ज़्यदा भी कर सकते हैं इसे आप सिर्फ फूट पाथ लेवल करने के लिए ही नहीं बलके अपने बागीचे को भी प्लैन करने के लिए भी इस्तमाल में ला सकते हैं आप सकते हैं उमेद करता हूँ दोस्तों आपको यह वीडियो पसंद देयोगी ऐसी इन्फरमेटीव और इंट्रेस्टिंग डियो देखते राने के लिए हमारी चैनल आपको जरू सब्सक्राइब करें अगर आपको हमारी यह वीडियो पसंद देये तो इसे लाइक कोमेट और शेर करना मत भूलें थैंक्स पर वाचिंग